जब हमने कहे दिया कि अगर किसी ग्रहिणी का धाय लाग रुप्य अगर वो बैंक में जमा कर देगी तो सरकार उसको नहीं पूछेगी कि ये धाय लाग रुपे कहां से आए था इसका प्रणाम क्या हुआ मालू मैं कहीं बेटे और बहुएं भी जो ब्रदाश्रम में मां को रख्के आये थे उन्होंने डाइधान लाग रुपे जमा करा दिया मां के खाते में अब मुझे बताईए ओ मां मुझे आशिरवाद देगी कि नहीं देगी ऐसी भुद्ध मां आशिरवाद दे तो फिर योजना सपर होने में कोई आशंका रहती है क्या भाई यो भनो ये बहुत बड़ा स्वक्षता का अभ्यान है ये किसी को परिशान करने के लिए नहीं है तकलिफ हुई है तकलिफ तो होती है मुझे भी अंदार मैंने पहले दिन भी कहा था जब आख तारीकों मैंने राष्ट के नाम संबोधन किया तब भी कहा था कितना बड़ा देश हैं पचास दिन दिये हैं जल्दबाई जी करने की जरूप नहीं है पचास दिन दिये हैं जा करके अपने जो इमानदारी के हक के पैसे हैं वो जमा कराएं बड़ले में उनको खाते में पैसे आ जाएगे हैं लेकिन मैं इस बात को स्कुष्ट मानता हूं बिना हिसाब का अगर कुछ आया हाथ तो उसका बेश आजाद हुआ तब से आज तब का हिसाब चेक करने वाला हूं इतने लोगों को नए लाना पड़ेगा लाकर के भी इस काम में लगाऊंगा हां कि मामदारी का है उसका जैजेकार उसको कोई प्रॉब्लम ने बाएगा लेकिन इस प्रकार से किसी ने जमा किया और वो सोचता होगा का आज बैंक में रख लूँगा फिर देख लूँगा कोई बच्चेने वाला ने है और जो लोग मुझे जानते हैं वो कुछ समद्धार भी है तो उनको लगता यार बैंक में जाने के बजाए गंगाजी में जाना अच्छा है पैसे मिले या नह मिले पुन्य तो मिल जाएगा और इसलिए देश को को मैं फिर एक बार हूँ आज पहुंचते ही फिर से भी मैं लोगों को बार बार कहने वाला हूँ इमानदार लोगों की रक्षा करने के लिए मेरी सरकार सब कुछ करेगी और वे इमानों को तो हिसाब चुकता होके ही रहेगा